नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत और आप देखना शुरू कर चुके हैं बिहार के संविदा कर्मियों का लोकप्रिय network news 444 news network. तो दोस्तों, एक बार फिर आपका हमारे चैनल में स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। तो दोस्तों, आप सभी जानते हैं कि बिहार के साढ़े चार लाख संविदा कर्मी हमारे इस चैनल से जुड़े हुए हैं और समय समय पर सरकार से जो संविदा कर्मियों के बारे में कोई अपडेट निकल कर आती है तो उसे हम इस चैनल के माध्यम से आपको बताते रहते हैं। तो दोस्तों, कल जो है कि एक बहुत ही बढ़िया अपडेट संविदा कर्मियों के संबंध में निकल कर आई है। वह है अपडेट है संविदा कर्मियों के सेवा अभिलेख के संबंध में। तो दोस्तों, संविदा कर्मियों का जो है कि सेवा अभिलेख बनाने के लिए सामान्य प्रशासन विभाग ने प्रपत्र जारी कर दिया है, यानी कि सेवा अभिलेख का प्रपत्र सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा बिहार के सभी जिला पदाधिकारी सहित तमाम जितने भी विभाग हैं जिनमें संविदा कर्मी कार्य कर रहे हैं, उन कार्यालय को, उन विभागों को जो है कि प्रपत्र भेज दिया गया है और निर्देशित किया गया है कि संविदा कर्मियों का एक संतुलित सेवा अभिलेख तैयार करवाया जाए, जिसमें उनके सेवा से संबंधित सारी प्रविष्टियां करके अंकित किया जाए, उनके अंगुलियों का निशान लिया जाए, उनके छुट्टी से लेकर और नियोजन तक का सारा ब्यौरा का प्रविष्टि उसमें किया जाना है। तो अब सवाल उठ रहा है, बिहार में प्रश्न उठ रहा है और बड़े पैमाने पर लोग जो है कि परेशान हैं। कुछ लोग यह जानना चाह रहे हैं कि उनका सेवा अभिलेख बनेगा कि नहीं। तो दोस्तों, हम यहाँ आपको उसी चीज़ को बताने के लिए आए हैं कि सेवा अभिलेख किनका बनेगा किनका नहीं बनेगा, यह तो सरकार का विषय है। किंतु चौधरी कमेटी की जो अनुशंसाएं हुई थी उसमें स्पष्ट कहा गया था कि अवर्गीकृत कर्मी या कोई भी कर्मी, संविदा कर्मी, कोई भी किसी भी पद पर कोई व्यक्ति जो कि कार्य कर रहा है संविदा पर जिसका नियोजन हुआ है, उसका सेवा अभिलेख तैयार करवाया जाएगा। अब सवाल उठता है कि सरकार जो है कि किसे संविदा कर्मी मानती है, किसे नहीं मानती है। तो सरकार ने यहाँ कुछ जो है कि मानदंड तय कर रखे हैं, जिसके आधार पर हमें यह पता चल जाएगा कि किसे सब सरकार जो है कि संविदा कर्मी मानती है, किसे नहीं मानती है, किनका सेवा अभिलेख तैयार होगा, किनका सेवा अभिलेख नहीं तैयार होगा। तो जिनके नियोजन से पहले जो है कि विज्ञापन का प्रकाशन हुआ हो, विज्ञापन तो आप लोग समझते ही होंगे, यानी कि सरकार ने कोई विज्ञापन जारी किया हो, कोई अध्यादेश जारी किया हो जिसमें पत्रांक और दिनांक उल्लिखित और अंकित हो, उसे ही विज्ञापन कहा जाता है। एक विज्ञापन पेपर के माध्यम से भी जारी हो सकता है या किसी सार्वजनिक स्थल पर सूचना चिपका कर भी विज्ञापन जारी किया जा सकता है। विज्ञापन किसे मानेंगे आप? विज्ञापन तो सरकार है, यदि किसी चीज़ की नियुक्ति के लिए कोई पत्र जारी करती है उसी को विज्ञापन माना जा सकता है। तो पहला मानदंड सरकार ने यह निर्धारित कर रखा है कि नियुक्ति हेतु विज्ञापन जारी की, रिक्ति के विरुद्ध विज्ञापन जारी किया गया हो। तो नियुक्ति रिक्ति के विरुद्ध ही होती है और रिक्ति के विरुद्ध विज्ञापन जारी होने के बाद ही नियुक्ति होती है। तो इसका व्याख्या कोई ठोस आधार इसका नहीं है कि इसका व्याख्या किस प्रकार किया जाए, किस चीज़ को माना जाए कि किनके नियोजन के मामले में विज्ञापन जारी हुआ था और किसे माना जाए कि विज्ञापन के बगैर ही उनका नियोजन हो गया। यह चीज़ अस्पष्ट है, इसे सरकार ही स्पष्ट कर सकती है। आगे बढ़ते हैं। सरकार यहाँ कहती है कि स्क्रीनिंग कमेटी का गठन हुआ हो, तो स्क्रीनिंग कमेटी से सरकार का अर्थ है कि चयन दल, चयन समिति। जैसे पंचायत शिक्षकों के नियोजन समिति का नियोजन इकाई का गठन किया गया है, जिसमें मुखिया, पंचायत सचिव पंचायत स्तर पर, प्रखंड स्तर पर प्रखंड और प्रखंड के कार्यपालक पदाधिकारी, उसी प्रकार जो है कि ये स्क्रीनिंग कमेटी उसी को कहा जाता है। नियोजन इकाई के लिए जो नियोजन इकाई का गठन होता है, जो नियोजन कमेटी होती है, उसे स्क्रीनिंग कमेटी कह के चौधरी कमेटी में उल्लेखित किया गया है। तो सवाल है कि सभी लोगों के नियोजन में कोई ना कोई कमेटी गठित हुई थी और सारे लोगों का नियोजन समिति के द्वारा ही चयन हुआ था, तो इसमें स्क्रीनिंग समिति किसे सरकार मानती है और किन लोगों को मानती है कि ये लोग कैटेगरिया को पूरा नहीं करते हैं। मेरे समझ से यदि मुखिया के द्वारा चयन समिति से चयनित शिक्षक आज जो है कि वेतनमान ले रहे हैं, वेतनमान के करीब करीब पहुंच चुके हैं, तो उसी तरह सरपंच वगैरह के द्वारा जो ग्राम कचहरियों में नियुक्ति की गई जिसमें न्याय मित्र, सचिव आदि शामिल हैं, तो इन लोगों के मामले में भी जो है कि स्क्रीनिंग कमेटी का गठन माना जाएगा। इसके अलावे जो है कि कई मामलों में जैसे किसान सलाहकार का मामला है, इसमें जिला स्तर पर जो है कि नियुक्ति हुई है, बड़े अधिकारियों के द्वारा चयन किया गया है, तो क्या उसे मान लिया जाए कि ये स्क्रीनिंग कमेटी की गठन नहीं हुई थी? ऐसा कतई नहीं हो सकता है। ये लोग भी संविदा कर्मी के श्रेणी में आते हैं और इनके नियोजन के मामले में भी विज्ञापन का प्रकाशन हुआ था और साथ ही इनके लिए भी स्क्रीनिंग कमेटी गठित हुई थी, ऐसा मान के चलना चाहिए। अब बात करते हैं विकास मित्रों की। तो विकास मित्र जो कि पहले से ही साठ वर्ष इनकी सेवा कर दी गई है और इन्हें मूलभूत सारी सुविधाएं मुहैया कराई जा रही है, जिनमें इनको डीए महंगाई भत्ता के साथ साथ कर्मचारी भविष्य निधि और प्रत्येक माह मानदेय का भुगतान किया जाता है। तो अनुमंडल स्तर पर इनका चयन अनुमंडल पदाधिकारी के द्वारा किया गया था।
तो इससे बड़ा स्क्रीनिंग कमेटी अनुमंडल स्तर पर कोई हो नहीं सकता। तो इसलिए विकास मित्रों को भी मान के चलना चाहिए कि इनका भी सेवा अभिलेख बनना तय है। टोला सेवकों के मामले में भी मैं यही तथ्य दोबारा प्रस्तुत करूंगा। तो टोला सेवक के मामले में भी स्क्रीनिंग कमेटी की गठन को मान के चलना चाहिए। अब इस विवाद का निपटारा तो सरकार ही कर सकती है। यह बात तो आने वाले दिनों में ही पता चलेगा कि किसका जो है कि सेवा अभिलेख बन रहा है, किसका नहीं बन रहा है। अभी हम लोग अनुमान लगा सकते हैं और अपना अनुमान बता दिए कि इन लोगों का जो है कि सेवा अभिलेख बनेगा। चूँकि चौधरी कमेटी की अनुशंसाओं में सभी लोगों का सेवा अभिलेख बनाए जाने का निर्देश निर्देशित है, इसलिए सभी लोग मान के चले कि उनका सेवा अभिलेख बनेगा। साथ ही आंगनबाड़ी सेविका सहायिका, रात्रि प्रहरी और ऐसे बहुत सारे कर्मी हैं जो कि कार्य कर रहे हैं। अब यह तो सरकार ही बता सकती है कि इन लोगों को सरकार संविदा कर्मी नहीं मानती है तो क्यों नहीं मानती है। सवाल है कि जब संविदा पर नियोजन बिहार में हुआ तो सारे लोग आए और सभी लोग जो है कि आंदोलन किए तो चौधरी कमेटी बनी और चौधरी कमेटी ने जब अनुशंसा किया कि इन लोगों का सेवा अभिलेख बनेगा तो सरकार जो है कि उस मामले को ठंडे बस्ते में डाल चुकी थी। लेकिन हाल फिलहाल में संविदा कर्मियों ने जिस प्रकार का रुख अपनाया, काला पट्टी आंदोलन से एक आंदोलन की शुरुआत की जिससे सरकार की नींद खुली और सरकार ने आनन फानन में जो है कि सेवा अभिलेख तैयार करने का प्रपत्र जारी किया और इसे सारे विभागों को निर्देशित किया। यदि आने वाले दिनों में कुछ लोगों का सेवा अभिलेख नहीं बन पाता है तो यह बहुत बड़े आंदोलन का कारण बनेगा और बिहार में बहुत बड़ा विवाद और बखेड़ा खड़ा होगा। इसलिए हम उम्मीद करते हैं कि सारे लोग धैर्य के साथ अपने विभागों में संपर्क में रहें और ज्यों ही प्रपत्र आता है अपना जो है कि एंट्री कराकर सेवा अभिलेख तैयार करवाने का काम करें। और यदि इसमें कुछ लोगों को दरकिनार करती है सरकार, इस अधिकार से कुछ लोगों को वंचित करती है, तो बिहार के तमाम संविदा कर्मी एकजुट होकर इस बात का विरोध करें, क्योंकि सरकार की हमेशा से फूट डालो और शासन करो वाला नीति रही है जिसमें samvidakarmi फंस जाते हैं। तो जैसे ही इस संबंध में कोई महत्वपूर्ण अपडेट हमको मिलेगी हम आपको फिर अवगत कराएंगे। तब तक के लिए यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय संविधान, जय बिहार।